सिर्फ तीन सौ रुपया का कैपिटल लगा के अगर आप पाँच सौ का प्रॉफिट निकाल लेते हैं मार्केट से, तो ये प्रॉफिट बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट माना जाएगा। आज के वीडियो में आपको दिखाऊंगा गाइस कि किस तरह से मैंने सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपया लगा के छः सौ पचहत्तर रुपया के यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट लगाया। ये प्रॉफिट गाइस मैंने सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपया कैपिटल से बनाया है। और इस प्रॉफिट को मैंने कैसे बनाया, किस तरह से options trading में कम कैपिटल में प्रॉफिट लिया जाता है, कब आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, सारा चीज़ आपको दिखाऊंगा और किस तरह से मैंने ये प्रॉफिट निकाला उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन ट्रेड मेरा लिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन ट्रेड मेरा लिया हुआ है। पहला ट्रेड में हमें साढ़े चार सौ का प्रॉफिट हुआ एंड दूसरा ट्रेड में हमें ढाई सौ का प्रॉफिट हुआ एंड तीसरा ट्रेड में हमें पच्चीस रुपया का लॉस भी हुआ। तो लॉस तो आपको होगा, आपका काम है लॉस को कम करना, लॉस को रोक देना। लॉस अगर किसी ट्रेड में हो रहा है तो उस ट्रेड से आपको निकल जाना चाहिए। इसी वजह से गाइस मैक्सिमम ट्रेडर लॉस करता है, लॉस में वो बैठे रहता है और प्रॉफिट में वो निकल जाता है। तो आपके साथ अगर ऐसा होता है कि आप प्रॉफिट जब करते हैं तो कम प्रॉफिट करते हैं, लॉस करते हैं तो ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको डिटेल बताऊंगा कि किस तरह से आपको निकल जाना चाहिए, कब आपको होल्ड करना चाहिए और किस मोमेंटम में आपको मार्केट में एंट्री मारना चाहिए। पहला ट्रेड में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारा पोजीशंस डिटेल में जाते हैं तो कैपिटल आप देख सकते हैं कि सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपया लगा था, सात रुपया के भाव पे हमने इसको लिया था और सोलह रुपया के भाव पे इसको हमने निकाल दिया था, जो कि आठ सौ रुपया है। साढ़े तीन सौ रुपया कैपिटल लगा के हमने इसको लिया था और आठ सौ रुपया कैपिटल में हमको इसको निकाल दिया और हमारा जो नेट प्रॉफिट हुआ वो साढ़े चार सौ का प्रॉफिट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा हो गया है। तो अब देखो यहाँ पर मैंने सात रुपया में लिया और सोलह रुपया में निकाल दिया। अगर हमारा व्यू रहता है कि हम और भी ज़्यादा प्रॉफिट करें यहाँ से, सोलह में अगर हम संतुष्टि नहीं रहते, हमें अगर लगता है कि नहीं मार्केट और ऊपर जाएगा और ऊपर जाएगा और लेंगे और लेंगे, तो हालांकि हो सकता है कि मुझे इससे ऊपर का भी प्रॉफिट मिल जाता, मुझे छब्बीस का प्रॉफिट मिल जाता, मुझे छत्तीस का प्रॉफिट मिल जाता, मुझे छियालीस का प्रॉफिट भी मिल सकता था। लेकिन गाइस इसी होप के चलते मैक्सिमम ट्रेडर लॉस कर देता है। उनका कोई भी टारगेट फिक्स नहीं रहता है कि कब उसे निकलना चाहिए और कब उसे होल्ड करना चाहिए। अगर आप options trading करते हैं, आप अपने कैपिटल के हिसाब से एक आपको टारगेट फिक्स्ड कर लेना चाहिए कि आपको इतना में निकल जाना चाहिए। मेरा टारगेट फिक्स्ड था कि यहाँ पर मेरा पैसा जब भी डबल होगा तो हम निकल जाएंगे, तो मैं उसी हिसाब से देख सकते हैं मेरा पैसा लगभग डबल से थोड़ा ज़्यादा हुआ और मैं निकल गया। अगर मैं यहाँ पर बैठा हुआ रहता कि नहीं मुझे और प्रॉफिट चाहिए, मुझे और प्रॉफिट चाहिए, तो हो सकता है कि ये प्रॉफिट मेरा हाथ से निकल जाता, क्योंकि कम कैपिटल में आप ओ टी एम बाई करेंगे और ओ टी एम में सबसे ज़्यादा रिस्क रहता है ऑप्शंस में। अगर मैं इस वाले स्ट्राइक प्राइस का चार्ट को देखें जो कि 26,100 के चार्ट है। तो इस पोजीशंस में हमने इसको लिया था 7 रुपया के भाव पे और आप देख सकते हैं ये ट्रेड कहाँ पर गया है, लगभग 40 रुपया के आसपास ये ट्रेड गया था, अपना हाई लगाया था एक चालीस रुपया। तो अगर मैं बैठा रहता तो मुझे डेफिनेटली यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट होता, लेकिन गाइस मार्केट का कोई भरोसा नहीं, हो सकता है कि ये 16 रुपया में से जाके 26 तक जाता और नीचे आके जो 7 रुपया है उससे भी कम में आ जाता, तो यहाँ पर हमें लॉस हो जाता है। इसलिए जब भी आप options trading करो ना तो एक टारगेट लगा लो। आप अगर ये सोचोगे कि आप एकदम बॉटम में लोगे और एकदम टॉप में बेचोगे, तो इस होप में अगर आप रहते हैं मार्केट में तो आपको डेफिनेटली लॉस होगा। आपको किस तरह से मार्केट में एंट्री मारना चाहिए, देखिए आप टेक्निकल एनालिसिस वगैरह करके मार्केट में एंट्री मार लेते हैं, कम प्राइस में सही है, लेकिन उसके बाद आपको एक टारगेट फिक्स करना होगा कि आपको इस इतना प्रॉफिट चाहिए, इतना प्रॉफिट जब देगा मार्केट आपको निकल जाना है वहाँ से। अगर आप होल्ड करते हैं तो आपको लॉस हो सकता है, हो सकता है कि उससे ज़्यादा प्रॉफिट आपको मिल जाए, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपको लॉस ही होने का चांस रहता है। और गाइस एक चीज़ आपको बता दें कि आप अगर ये सोचते हैं कि आप बॉटम में लोगे और टॉप में बेचोगे तो ये सरासर गलत चीज़ है, ये चीज़ आपको नहीं सोचना चाहिए। आप ये सोचो ना, अगर आप 7 रुपया में लिए हो तो आपका काम है कि 7 रुपया के हिसाब से जितना प्रॉफिट आपको मिलता है उतना लेके निकल जाना चाहिए। अगर आप सोचोगे 40 में निकलेंगे हम तो ये गलत सोच है। आप 7 में लेते हो, आपको 15-20 मिलता है, आप निकल जाओ। अब 15-20 में जो भी लेगा, यहाँ पर भी तो कोई लेने वाला पार्टी है ना भाई, सिर्फ आप ही तो नहीं है 7 रुपया में या फिर 7 रुपया में ही सब कोई ले लिया, ऐसा तो है नहीं। ऐसा भी बहुत लोग होगा जो कि इसी स्ट्राइक प्राइस को 15-20 रुपया में लिया है। अब 15-20 में जो लिया है उसका काम क्या है कि 30 35 40 में वो निकले। यहाँ पर देख सकते हैं 20-22 में भी है, तो बहुत लोग 20-22 में भी लिया होगा, वो क्या कर रहा है, उसका काम है कि 40-45 में निकले। आप तो 7 रुपया में लिए हैं, 7 रुपया में अगर आप लिए हैं तो आपको उस हिसाब से निकल जाना चाहिए जिस हिसाब से मैं निकल गया। अब मैं अगर ये सोच के बैठा रहता कि नहीं मुझे एकदम टॉप तक प्रॉफिट चाहिए तो वो बिल्कुल ही गलत चीज़ है। आप कैपिटल के हिसाब से अगर आपको ठीक ठाक प्रॉफिट मिल जाता है तो आपको निकल जाना चाहिए। अब देखिए मार्केट में हर एक टाइम में बेचा भी जाता है, खरीदा भी जाता है। जो मान लीजिए कि 15 20 25 में लिया है वो निकलने का कोशिश करेगा उससे ज़्यादा में 40 45 50 में। जो 40 50 में लेगा उसका टारगेट क्या रहेगा, मार्केट 60 70 80 जाएगा तब हम निकलेंगे। अब देखिए एक चीज़ कि यहाँ पर 20 रुपया में जो लिया है मार्केट सडनली एकदम बहुत ही तेज़ी से 40 रुपया में गया। अगर ये 40 रुपया में नहीं निकलता और ये होप रखता कि मार्केट और ऊपर जाएगा तो मार्केट देखिए धीरे धीरे क्या किया, एकदम डाउन बेस में 10 रुपया में आ गया और कितना भयानक तरीके से नीचे गिरा है। अब सपोज कर लो कि जो 40 में लिया है उसका टारगेट क्या था, 60-70 में बेचेंगे, नीचे आ गया मार्केट तो उनको तो लॉस हो गया। तो इसलिए options trading में कभी भी आप ये मत सोचना कि आपको एकदम बॉटम में लेना है और टॉप में मार्केट जहाँ जाएगा वहाँ पर आपको बेचना है।
बिल्कुल ही गलत सोच है। आपको सिर्फ मोमेंटम को पकड़ना है, आपके कैपिटल जितना भी लगता है। अगर आप पाँच हज़ार लगाते हैं, पाँच हज़ार के हिसाब से अगर आप पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ जितना प्रॉफिट एक्सेप्टेशन करते हैं, जितना प्रॉफिट आप सोचे हैं कि इतना प्रॉफिट मिलेगा तो आप निकल जाएंगे, तो उतना प्रॉफिट जब आपको मिलता है तो आपको मार्केट से एग्जिट मार देना चाहिए। अगर आप बैठे रहते हैं तो आपको लॉस होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो यही सोच के हमने गाइस मार्केट में ट्रेड लिया। मार्केट में हमें जितना प्रॉफिट दिया, मेरे हिसाब से जितना प्रॉफिट मुझे ठीक लगा उतना प्रॉफिट लेके मैं मार्केट से निकल गया। और धीरे धीरे करके साढ़े चार सौ से मेरा प्रॉफिट लगभग छः सौ पचहत्तर रुपया के आसपास हो गया। तो ये प्रॉफिट खराब प्रॉफिट नहीं है। आपको भी options trading अगर आप करते हैं तो इसी तरह से कीजिए, एक टारगेट फिक्स्ड कर लीजिए कि आपको इसमें निकलना है। अगर आप मान लीजिए दस रुपया में खरीदते हैं तो एक टारगेट आपको फिक्स्ड कर लेना है कि बीस में निकलना है या फिर तीस में निकलना है या फिर पच्चीस में निकलना है। मार्केट सौ रुपया जाए, दो सौ जाए, आपको उससे कोई लेना देना नहीं है। सौ में वो बेचेगा जो साठ सत्तर में लिया है, दो सौ में वो बेचेगा जो एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, डेढ़ सौ में लिया है। आपको उतना दूर तक सोचना नहीं है। अगर आप जीरो हीरो ट्रेड लेते हैं तो ठीक है, लो, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप प्रॉपर तरीके से ट्रेड करते हैं, एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकालना चाहते हैं, तो आपको हमेशा टारगेट सेट करना है कि इतना टारगेट होगा तो हमें निकल जाना चाहिए। और उसके साथ साथ आपको स्टॉप लॉस भी सेट करना चाहिए कि मार्केट अगर हमारे अगेंस्ट में जाता है, अगर हम बीस रुपया में किसी को लिए हैं, हमारा टारगेट अगर है चालीस रुपया, तो हमें यहाँ पर स्टॉप लॉस भी सेट करना है। स्टॉप लॉस कितना सेट करना है आपके रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से। अगर आप बीस में लेते हैं, चालीस आपका टारगेट रहता है, तो डेफिनेटली आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो पंद्रह या फिर दस में रहना चाहिए। अगर पंद्रह दस में मार्केट आ जाता है तो वहाँ से आपको मार्केट से निकल जाना चाहिए। अगर आप बैठे रहते हैं कि नहीं मार्केट फिर से ऊपर जाएगा, फिर से ऊपर जाएगा, तो आपको लॉस हो जाएगा। तो हमेशा एक टारगेट फिक्स्ड कर लीजिए कि इतना टारगेट में हमको निकल जाना है, इतना लॉस होगा तो हमको निकल जाना है। आप देखेंगे आपका ट्रेडिंग का जो जर्नी है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। अगर आप तुक्केबाजी में ट्रेड लेते हैं धड़ल्ले से कि बीस रुपया में लिया, जितना जाता है जाएगा, जो भी होगा होगा, प्रॉफिट होगा प्रॉफिट लेंगे, लॉस होगा लॉस लेंगे, इस तरीके का माइंडसेट अगर आपके पास है तो आप डेफिनेटली लॉस ही करोगे, आप प्रॉफिट को नहीं ले पाओगे। तो इसलिए जब भी ट्रेड लेते हैं तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत कीजिए कि एक ही दिन में आपको लखपति बनना है, करोड़पति बनना है। धीरे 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 सीखो मार्केट को, धीरे धीरे प्रॉफिट लो, धीरे धीरे मार्केट में अपना कदम बढ़ाओ, धीरे धीरे। एक ही दिन में कोई अमीर नहीं बनता है। धीरे धीरे छोटा छोटा प्रॉफिट लो, कोशिश करो डेली मार्केट को ग्रीन में अपना जो ट्रेडिंग अकाउंट है उसको बंद करने का, चाहे वो पाँच रुपया भी हो या दस रुपया भी हो, उसको ग्रीन में बंद करने का कोशिश करो। अगर रेड हो रहा है आपका कंटिन्यू तो कुछ दिन ट्रेड को होल्ड करो, अपना एक स्ट्रेटेजी डेवलप करो। अगर स्ट्रेटेजी नहीं मिल रहा है आपको तो सिंपल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फॉलो करो गाइस। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको कोई भी स्ट्रेटेजी समझ में नहीं आ रहा है, सिंपल आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फॉलो करो। मार्केट जब सपोर्ट के पास आए तो यहाँ पर आप ट्रेड ढूंढो, जब मार्केट रेजिस्टेंस के पास आए तो यहाँ पर आप ट्रेड ढूंढो। यहाँ पर जो ट्रेड मिलेगा आपको परफेक्ट ट्रेड मिलेगा। सो गाइस, इस तरह से अगर आप भी ट्रेड करते हैं तो आप भी देखना कि डेफिनेटली आपका ट्रेडिंग का जो जर्नी है वो धीरे धीरे इंप्रूव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप कितना में ट्रेड करते हैं और कितना प्रॉफिट निकालने का कोशिश करते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, देखते हैं नेक्स्ट ट्रेड हमारा क्या रहता है, उसका वीडियो आपको मिल जाएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। Thank you.